दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे G.M. Hopkins की एक famous sonnet God's Grandeur. Poem को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये ग्रैंजर वर्ड का मतलब क्या होता है। हिंदी में इसका मतलब होता है भव्यता या महिमा, ऊपर वाले की भव्यता या ऊपर वाले की महिमा। और उर्दू में मतलब होता है अजमत, ऊपर वाले की महिमा या ऊपर वाले की अजमत। हम लोग डायरेक्ट पोएम पर चलते हैं। The world is charged with the grandeur of God. इस लाइन का मतलब यह है कि इस पूरी दुनिया में भगवान की महिमा जो है वो किसी इलेक्ट्रिक करंट की तरह बह रही है। ये चार्ज्ड वर्ड का मतलब मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रिक करंट की तरह बह रही है। ये पूरी दुनिया चार्ज हो रही है उस गॉड के ग्रैंजर से। It will flame out like shining from shook foil. ये जो लाइन है it will flame out, इसका मतलब यह है कि ऊपर वाले की मौजूदगी एक मोमेंट के लिए ही सही, आग जो होती है ना उसकी एक लपट के अंदर भी दिखाई देती है। ऐसा लगता है जैसे चांदी की फॉइल जो होती है ना, चांदी की फॉइल, उसको अगर लाइट में रखा जाए तो एक चमक सी आती है, वैसे ही ऊपर वाले की मौजूदगी आग की लपट में दिखाई देती है। यहाँ पर दोस्तों फॉइल का एक मतलब तलवार से भी है। तलवार की सरफेस भी मेटल की होती है ना, जिस पर चमक आती है एक पल के लिए। It gathers to greatness like the ooze of oil crushed. इस लाइन में पॉइंट आगे बोल रहे हैं कि भगवान की जो मौजूदगी है वो किसी रिच ऑयल की तरह है, ऊज ऑफ ऑयल यानी किसी रिच ऑयल की तरह है, शायद ऑलिव ऑयल की तरह, जिसकी असली ताकत तब पता चलती है जब उसे तोड़ा जाता है, पूरी ताकत के साथ में क्रश किया जाता है। सेम उसी तरह भगवान की ग्रेटनेस जो है, प्रेजेंस जो है, वो हमें इस तरह पता नहीं चलती, बहुत मुश्किलों से पता चलती है। और ये चीज़ पता होने के बावजूद भी आगे एक सवाल पूछते हैं poet, why do man then now not rack his rod. His मतलब भगवान। जब इंसान को पता है कि भगवान का करंट इस दुनिया को चार्ज करके बैठा है, तो इंसान भगवान की उस डिवाइन अथॉरिटी को मानता क्यों नहीं है? क्यों अपनी चलाने में लगा रहता है इंसान? Not rack his rod का मतलब उसकी अथॉरिटी को मानता क्यों नहीं है? आगे वाली लाइनों में पोएट अपने ही सवालों के जवाब खुद ही देता है। Generations have trod, have trod, have trod. ये हैव ट्रॉड का मतलब है चलती चली जा रही है, चलती चली जा रही है, चलती चली जा रही है। ये जनरेशन्स जो है इस धरती पर चलती चली जा रही है, जाने कितनी जनरेशन्स बीत गई, एंडलेसली चलती चली जा रही है। And all is seared with trade, bleared, smeared with toil. सबसे पहले हम तोड़ते हैं इस लाइन को। एंड ऑल is seared का मतलब है, सीयर्ड का मतलब होता है ड्राई कर देना, किसी चीज को जला देना।
विद ट्रेड का मतलब व्यापार में। व्यापार में इंसान इतना अंधा हो चुका है व्यापार करने में कि सब कुछ उसने जला दिया है। ब्लियर्ड, ब्लियर्ड का मतलब टू मेक डार्क, काला कर देना। और स्मियर्ड का मतलब होता है कुछ धुएं जैसा फैला देना। विद टॉयल, टॉयल मतलब हार्डवर्क करना। इंसान ने व्यापार के पीछे पागल होकर के सब कुछ ड्राई कर दिया है, सब कुछ काला कर दिया है और धुएं जैसा कुछ फैला दिया है। कुल मिलाकर सब कुछ बर्बाद कर दिया है अपनी मैन मेड थिंग्स से। And wears man smudge, smudge का मतलब होता है टू मेक डर्टी, किसी चीज़ को गंदा कर देना। जहाँ भी इंसान के हाथ पड़ते हैं वो चीज़ गंदी हो जाती है। इंसान ने सारी चीज़ों को गंदा कर दिया है। एंड शेयर्स मैन स्मेल, और ऐसा लगता है हर चीज़ में इंसान की ही स्मेल आती है, गॉड की स्मेल तो लगभग गायब सी हो गई है। द सॉइल और मिट्टी is bare now, मिट्टी जो है is bare now, लोग अब उसको फील नहीं करना चाहते। नॉर can foot feel, कोई अपने पैरों से मिट्टी को फील नहीं करना चाहता, यानी इंसान का नेचुरल कनेक्शन जो था नेचर के साथ में जो कनेक्शन था वो टूट चुका है पूरी तरह से। बीइंग शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब पैर में अब जूते पहनने लग गया इंसान, चप्पलें पहनने लगा इंसान ताकि उसे चोट ना लग जाए, मतलब कोई नंगे पांव चलना ही नहीं चाहता। एंड फॉर ऑल दिस, लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी nature is never spent, nature ने अपनी पावर नहीं खोई है। There lives the dearest freshness deep down things, मतलब डीप डाउन ये जो मैन मेड थिंग्स है, इंसान ने जो चीज़ें बनाई है उसके नीचे भगवान की जो फ्रेश पवित्र चीज़ें हैं वो अब भी जिंदा हैं। And though the last lights of the black west went, और सूरज की जो लास्ट लाइट है यानी शाम के वक्त पश्चिम में ही सूरज डूबता है हमेशा से और अब भी डूबता है। ओ मॉर्निंग, और सुबह के वक्त at the brown brink eastward springs, और सूरज जो है हमेशा से ही ईस्ट के हॉरिजॉन से उगता है। और ये सब इसी तरह एक साइकिल में चलता रहेगा क्योंकि because the Holy Ghost over the pant, Holy Ghost भगवान को बोला गया है कि भगवान ने चीज़ों को वैसे ही अपनी शरण में ले रखा है। World broods with warm breast and with a bright wings, जैसे एक पक्षी या चिड़िया अपने बच्चों को यानी अपने अंडों को गर्म करती है अपने पंखों से, ठीक वैसे ही गॉड भी वैसे ही इस ब्रोकन वर्ल्ड को गार्ड करते हैं। सूरज वैसे ही डूबता है, चंदा वैसे ही आता है, कुछ चीज़ें बदली नहीं है। भगवान की बनाई चीज़ें अब भी इस अननेचुरल दुनिया जो इंसान ने बनाई है उसके नीचे जिंदा है। उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम God's Grandeur समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।